कि इतने साल हो गए, गाते गाते, कभी-कभी जो है रूठ जाते हैं, मिजाज मोट खराब हो जाता है उनका, फिर नहीं आते पास में, और कभी-कभी मिजाज उनका ठीक रहता है तो ऐसे आते हैं, चारोतरप से बरस्ते हुए आते हैं, तो ये उनकी मर्जी है, आपकी मर्जी भी नहीं चलेगी वहाँ आपको सरिंडर होना पड़ेगा उनकी मर्जी पे चोड़ना होगा उनसे प्रार्थना करना होगा कि आजाओ गंधार आजाओ मध्यम आजाओ पंचम लग जाओ किसी के बस में नहीं है कि हम हर बार पंचम एक ही जैसा लगाएंगे बड़ा सुक्ष्म सब्जेक्ट है और डिवाइन है और डिविनिटी यही है खोजना जितना आप एक्स्प्लोर करोगे जितना आप खोजोगे उतना ही धीरे-धीरे मिलता जाएगा यह हम लोगों का एक अपना अनुभव रहा है वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं हम लोग सब सुरों की प्रकृति अलग अलग है उसको उस अंदाज से लगाना है और कुछ जी क्या क्या अगर आपको राग का चलन मालूम है तो राग का दर्शन होना जरूरी है कई लोग को चलन तो मालूम होता है लेकिन वो ऐसा सूंचते है कि मैं इसकी जो चाल निर्धारित करूंगा वही दुनिया मानेगी तो वो राग जो है उनको उठा के पटकता रहता है हमने देखा है और आप भी देखेंगे और देखते भी होंगे जो लोग राग के साथ छेड़खानी करते हैं या ऐसा सूंचते हैं कि जो मैं इस राग में जो भी मैं लिबर्टी ले रहा हूं या जो भी कुछ कर रहा हूं उसके सौंदरे बोद को बढ़ाने के लिए यही दुनिया एकसेप्ट करेगा और करता भी है लेकिन राग कभी उनको माफ नहीं करता बहुत साल पहले एक बहुत अच्छे कलाकार का मैं सुनने गया तो दस-पंदर मिनट लेट पहुचा मैं हाल में तो मैंने अपने परोसी से पूछा कि कौन सा राग एनाउंस हुआ है तो वो हमारे तरफ देखके हसने लगा बहुत पंदरीची आप मजाक कर रहे हैं उनके का ने ने मजाक नहीं कर रहे हैं सही बताईए बहुत अरे यमन उनके का अच्छा-च्छा मतलब आप समझ सकते हैं कि यमन भी ऐसा हो जो मेरे समझ में नहीं आवे तो वो राग के साथ थिलवाण अब यमन में जो सौंदरे बोर्थ दिखाते हैं लोग अब ये इससे कोई यमन का सौंदरे नहीं बढ़ता बलकि यमन की हत्या होती है वो बिलकुल हलाल हो रहा है यमन क्योंकि यमन का जो बहुत प्रमुख स्वर है पंचम है अब वो पंचम को ही उमीट कर दिया इस तरह की बंदिशें लोग बना दिये एक छोटा सा पंचम लगा दिया सरम में तो इस तरह की हरकतें बहुत हो रही है जैसे नट भैरो है उसमें सुना हमने कुछ लोगों को तो उसमें भी कुछ अजीब तरीके से वो बजा रहे हैं नट भैरो बागेश्री सुना बागेश्री में कुछ अजीब कुछ हो रहा है दर्बारी और मिया मलार तो बहुत दूर है अभी जब बागेश्री के साथ ही हो रहा है तो दर्बारी में तो होना जरूरी है उटो गई दुने गरेनी निसानी जरे दर्ड़ दनी जरे गरे साथ मगरे निगरे धनी रे गरे साथ अब ये हो रहा है तो उससे हो सकता है कुछ लोगों को अच्छा लगे लेकिन मेरा अपना अनुभव है कि जब आप राग के साथ इमांदार रहोगे तो राग आपको रास्ता दिखाता है राग का आवाहन करना पड़ता है उसका प्रार्थना करके उसको बुलाना पड़ता है और वो जिस दिन आ जाता है उस दिन बस आनन्द ही आनन्द है फिर उसके आने के बाद फिर दूसरे राग को आना बड़ा मुश्किल हो जाता है जब आप आवाहन करते हो किसी चीज़का मंत्र का आवाहन होता है जब हम अगनी कुंड में जब हवन करते हैं तो अगनी का आवाहन करते हैं हम अपने देवताओं का आवाहन करते हैं तो जब वास्तविक रूप से मंत्रो चार हो और अगनी कुंड में अगनी प्रज्वलित हो तो वाकई वहाँ एक इनर्जी आती है संस्कृत इसलिए इतना पावर्फुल लेंग्विज है तो मेरे कहने का सर्फ यह इतना ही मतलब है कि जो हमारी परंपरा है वो कुछ सोच समझ के और बड़े रिसर्च के बाद बनाई गई है उसके साथ खिलवार नहीं होना चाहिए नहीं नहीं राग बनाते जा रहे हैं लोग अरे अभी यमन ही नहीं का गंदार ही नहीं सदा चले पतानि कौं कौं सा कवस और कौं कौं सा क्या-क्या अरे भईया मालकौस में रस पैदा कर लो हमारे बुजर्गों ने हमारे पूरवजों ने इतनी बड़ी संपदा छोड़ी हुई है संगीत की कि जनमों जनमों लग जाएगा उसको हम खोज भी लें उसको हम कायम भी रख लें यही बहुत बड़ी काम बहुत बड़ी बात है पुराने लोगों की बंदिशें पुराने लोगों की गायकी उस गायकी में क्या अंग छिपा हुआ है क्यों ऐसा गाया गया जैजेवंती जैजेवंती को क्यों ऐसा गाया गया इतना ही गंदार लग रहा है अब इतना जादा गंदार लगाने लगे